आपने भरवां तो बहुत तरीके से बनाए और खाया भी होगा जैसे बैगन का भरवां, करेले का भरवां, तरोई का भरवां, आलू का भरवां नहीं खाया होगा Hello Everyone, मैं निशा, मेरी WellPlate Kitchen में आपका बहुत बहुत स्वागत है आज हम बनाएंगे एकदम नई रेस्पी, आलू इस्टफ मसाला भरवां की रेस्पी, बहुत ही आसान और जटपर तरीके से तो चलिए इस नई रेस्पी को बनाना शुरू करते हैं इस्टफ आलू बनाने के लिए हमने लिए हैं 5 मीडियम साइस के प्याज, 10 से 12 लेस्ट की कलिया, 1 इंच अद्रक का टुकड़ा, इनको छील करके हम ग्रैंड कर लेंगे और इसके लाबा हम लेंगे आलू, ये मीडियम साइस के आलू है, वजन में करीब ये आलू हाफ केजी हैं, इन्ही आलू को इस्टफ बना कर हम रेडी करेंगे लैसुन प्याज, अद्रक को हमने अच्छे से ग्रैंड कर लिया है, अब इसी का हम मसाला बना कर त्यार करेंगे गैस पर रखेंगे कढ़ाई, इसमें डालेंगे दो बड़े चमच, कुकिंग ओयल, ओयल अच्छे से गरम हो चुका है, इसमें डालेंगे हल्दी एक चमच, हल्दी को अच्छी से भून लेंगे, इसमें डालेंगे ग्राइंड किया हुआ प्याज, प्याज को हलका से भून प्याज हलका सा भुन चुका है इसमें डालेंगे दरदरी कुटी हुई सौफ मसाले वाली एक चम्मच 140 इस्पुन अजवाइन 2 इस्पुन क्रश्क की हुई धनिया एक चम्मच नमक या स्वाथ के अनसार आप डालेगा लाल मिर्च एक चम्मच से थोड़ा कम अमचूर पौडर एक चम्मच से थोड़ा कम इसको अच्छे से मिलाएंगे गैस की फ्लेम मीडियम टू लोग पे रखेंगे हाफ टी स्कुन सासु के दाने ये काली वाली सासु है ये डालेंगे थोड़ी सी मेसी के दाने भी डालेंगे मसालों को अच्छे से भूल लेंगे आप चाहें तो इसमें एक चुटकी पलाउंजी के दाने भी डाल सकते हैं मसाले को भूनते हुए दो मनिट हो चुके हैं मसाला अच्छे से भून चुका है गैस की फ्लेम आफ कर देंगे इस मसाले को प्लेट में निकालका फेला देंगे ताकि अच्छे से ठंड़ा हो जाए अब इन आलूों को चीर कर हम देडी करेंगे सारे आलू हमने चीर दिये है आलू को दुबर पानी से वाश भी कर दिया है इन सभी ये आलू को साफ कपड़े से पोंच देंगे, सारे आलू का पानी हमने सूखा दिया है, अब इसके हम आध्याध्य पीस कर देंगे, इस पीस को काड़ करके अलग नहीं करेंगे। ऐसे रखेंगे इसको, अब हम पुरा एक आलू लेंगे इसको अलग करेंगे और इसके बीज का पार्ट है इसको चाकू के हल्प से इस तरह से अलग कर देंगे ताकि इसमें जो मसालम ने बनाया है वो श्टप कर सकें और जितनी पतली लेयार आप कर सकते हैं अलू की उतनी पतली आप कर दीजेगा यह आलू का दूसरा हिस्सा इसको भी मैं ऐसे ही खाली करेंगे सारे आलू को इसी तरह खाली करके हम पेर में रखेंगे अब आलू को हम इस्टफ करना शुदू करेंगे मसाला भी ठंडा हो चुका है मसाले को एक बार उलट पुलट कर देंगे हम लेंगे एक आलू का पीस और जो मसाला बनाया हुआ था इस्टफ वाला उसको फिल कर देंगे अब लेंके दूसरा वाला आलू का पीस इसको भी फिल कर देंगे इं दोनों पीसेद को हम आपस में जोड़ देंगे आलू में अच्छा श्ठार्च होता है उसकी वजह से ये सारे आलू साइड में जोड़े रहेंगे सारे आलू कों हम ऐसे ही बना चत्यार करेंगे। सारे आलू ए में इस्टप बना चत्यार करेंगे, इस भी घी तेल लगाने की तरुवरत नहां इसको कवर क्वर करेंगे। और इसको फुल आज पर हम एक मिनट पकाएंगे उसके पास गैस की फिलेम हम लो पर कर देंगे 5 मिनट के लिए आलू को हम चेक अलू भी बहुत हलका सा कच्चा है इसको दो मिनट धीमी आज पर और पकाएंगे को ठक देते हैं अच्छा हमने तो इनको इस्टीम करके बनाया है लिकिन यदि आप अगर कूकर में बना रहे हैं तो कूकर में थोड़ा सा पाई डालिए एक कप के करीबन उसमें स्टैंड आपका इस्टफ आलू रेडी हो जाएगा और इसके बाद इसको आप डीफ्राइ कर लिजिए आलू को पकते हो दो मिनट हो गए है अब चक कर लेते हैं आलू अच्छे से पक गया है गैस की फ्लेम आफ कर देंगे और इसको किसी प्लेट में निकाल लेंगे आलू को प्लेट में निकाल लिया है इसको हम डीफ्राइ करेंगे पड़ः में डालेंगे ऑन डीफ्राइ करने के लिए ऑल अचिकर गरम हो चुका है इसमें डालेंगे आलू गैस की फिलेम अभी हम मीडियम टू हाई पर रखेंगे जितना इस्टफ आलू की ज़रूरत है उतना हम फ्राई करेंगे आलू उससा फ्राई हो गया है उसको पलट देंगे आलू को घुमा घुमा कर उलट पलट करके हम फ्राई करेंगे जिससे क्या होगा कि आलू के जो लेयर है वो बढ़िया से कुरकरी फ्राई हो जाएगी आलू कुरकरा दीप फ्राई हो गया है गैस की फ्लेम हाई पर रखेंगे और इसको हलका सा फ्राई करेंगे कुछ सेकंड के लिए गयास की फ्लेम आफ कर देंगे आलू पूरी तहर से कुलकुरा फ्लाई हो गया है फ्लेम आफ करेंगे अब इसको करेंगे बढ़िया से प्लेट एकदम नए तरीके का कृस्पी कुलकुरा करारा चटपटा इस्टप मसाला आलू खाने के लिए बिलकुल त्यार है तो friends आप भी मेरी इस recipe को जरूर try करिएगा और अपने comments मेरे comment section में जरूर दीजेगा यदि आपने मेरे channel को subscribe नहीं किया तो subscribe कर लिजेगा और मेरे video को like share भी करिएगा ओके बैटे केर थैंक्यू